अस्सलाम वालेकुम, welcome to GFXMentor। मैं आपके टीचर इमरान और आज Adobe XD की एक और class लेकर आ गया हूँ और आज हम देखेंगे Prototypes। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Alright, welcome back. So first of all prototypes को ज़रा समझ लें। प्रोटोटाइप क्या होते हैं? आपने पूरी एक एप्लीकेशन या वेबसाइट बना ली, अब अपने क्लाइंट को दिखाना है कि ये किस तरह से चलने वाली है, यानी कि किस तरह से नेविगेट होगी, आ, हम किस बटन पे क्लिक करेंगे तो कहाँ जाएगा। ये सारा फ्लो समझाने के लिए या अपनी टीम को समझाने के लिए भी ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। सो लाइक सिर्फ क्लाइंट को नहीं दिखाना होता, आप जब developers को अपनी डिज़ाइन देते हैं तो उनको भी ये समझ में आना ज़रूरी है कि कहाँ क्लिक करने पर कहाँ जाने वाला है। तो वो एक पूरा फ्लो डिज़ाइन हो जाता है और Adobe XD आपको बहुत अच्छा पावरफुल टूल देता है प्रोटोटाइपिंग का। तो आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पर। अगर आप यहाँ स्क्रीन पर देखें तो ये एक फजूल सी ऐप मैंने डिज़ाइन की हुई जिसका कोई मकसद नहीं है, कोई पर्पज़ नहीं है। इसको हम डिज़ाइन में आकर के देख लेते हैं और इसको मैं हाइड कर देता हूँ तो आपको सारी स्क्रीन्स दिख जाएंगी। So this is just a splash screen, right? एक लोगो है एंड then sign in है और फिर क्रिएट अकाउंट और फिर स्टार्ट वन, स्टार्ट टू और ये फाइनल हमारी ऐप स्क्रीन। सो, uh, कोई फंक्शनल ऐप कुछ भी नहीं है, ये किसी बारे में नहीं है। It is just a simple design और हम इस डिज़ाइन को का फ्लो डिज़ाइन करके, यानी कि फ्लो प्रोटोटाइप करके हम अपने developers को या अपने क्लाइंट्स को दिखाना चाह रहे हैं। सो फर्स्ट थिंग तो ये कि आप अपना uh, यहाँ ऊपर देखें तो आपके पास आ रहा है प्रोटोटाइप। जैसे ही आप इस पर आएंगे तो आपके पास एक चीज़ यहाँ पर ये दी हुई है, एक बटन। पहले तो इस बटन को ज़रा सा समझ लें। ये कॉर्नर पे, टॉप लेफ्ट कॉर्नर पे आ रहा है होम। आप किसी भी स्क्रीन पे टैप करके उसको होम स्क्रीन बना सकते हैं, सही है। सो मैं होम स्क्रीन इसको अभी बना देता हूँ, थोड़ी देर के बाद देखते हैं स्प्लैश स्क्रीन का क्या सिलसिला है ना। इसमें अगर हम देखें तो हमारे पास साइन इन दिया हुआ है और साइन इन में ईमेल, पासवर्ड जो आपने हमेशा देखा होगा, साथ ही साथ फॉरगॉट पासवर्ड दिया हुआ है, ठीक है, एंड साइन इन दिया हुआ है एंड क्रिएट अकाउंट। सो अभी हम फॉरगॉट पासवर्ड को आ, नहीं लिंक कर रहे, कुछ भी नहीं कर रहे, क्योंकि हमने फॉरगॉट पासवर्ड वाली कोई ईमेल, I mean जो स्क्रीन है वो बनाई नहीं है। सो, सबसे पहले मैं साइन इन का कर रहा हूँ। जैसे ही आ, अगला जो भी यूज़र आकर के ईमेल और पासवर्ड डाल के जैसे ही साइन इन पे क्लिक करे तो मैं चाह रहा हूँ कि डायरेक्टली इस स्टार्ट वाली स्क्रीन पे आ जाए, ठीक है। या आप चाह रहे हैं कि भाई डायरेक्टली वेलकम स्क्रीन पे आ जाए, आपकी मर्ज़ी है, सही है। सो लेट से साइन इन, जैसे ही मैं साइन इन पे क्लिक करता हूँ, देखें यहाँ पर एक छोटा सा एरो बना हुआ आ रहा है। इस एरो को ड्रैग करना है आपने और ड्रॉप करना है कि ये बटन कहाँ लेके जाएगा। मैं चाह रहा हूँ कि जी ये बटन हमारी स्टार्ट वाली स्क्रीन पर ले आए, ठीक है। एंड उसके बाद अगर वो क्रिएट अकाउंट पे क्लिक करे तो वो इसको इस वाली स्क्रीन पर ले आए, That's it, simple. So अब अगर मैं इसको प्रीव्यू करता हूँ, यहाँ देखें टॉप राइट पे आपके पास डेस्कटॉप प्रीव्यू का एक ऑप्शन दिया हुआ है। ये हमारे पास आ गई स्क्रीन। जैसे ही मैंने साइन इन किया, ये हम आ गए इस वाले पर। और अगर मैं प्रीव्यू करता हूँ और क्रिएट अकाउंट पे जाता हूँ तो सिंपली इस स्क्रीन पे आ गया। ना अब इसके साथ कुछ डिटेल्स ज़रा सी देख लें। सी जैसे मैंने साइन इन पे क्लिक किया, ये डायरेक्टली यहाँ पर आ गया। अब ज़रा यहाँ टॉप राइट पर देखें कि आपके पास कुछ ट्रिगर्स दिए हुए हैं कि जी इस बटन पे क्या करें, टैप करें या ड्रैग करें या कीज़ या कोई वॉइस कमांड दे दें। सो यस, इसको हम टैप पर ही रखते हैं। दूसरा क्या होगा, ट्रांजिशन, यस दूसरी स्क्रीन पर जाएगा और कहाँ जाएगा, स्टार्ट वन पे, ये वाली स्क्रीन। एंड क्या करे, बाय डिफ़ॉल्ट इसकी वैसे तो डिज़ोल्व होती है, आप डिज़ोल्व रख लें, यानी कि ये फेड होकर के इसमें आ जाएगा, ठीक। नाउ ईज आउट, इसमें ऑप्शन दिया हुआ है कि जी एनिमेशन कितनी देर की होगी, ड्यूरेशन, दैट्स इट। सिमिलरली यहाँ पर हम आ जाएँ तो इस पर भी वही सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं, transition, create account, push right की जगह मैं डिसॉल्व कर रहा हूँ, दैट्स इट। नाउ <clears throat> अगर मैं इस पर आ जाता हूँ तो अब हमारे पास क्या है ऑप्शन, क्रिएट अकाउंट। जैसे क्रिएट अकाउंट कर ले तो ये कहाँ चला जाएगा, ये एक यहाँ पे। सो अब जब इस स्क्रीन पर आए, मतलब अगर क्रिएट अकाउंट किया है, यहाँ पर आ गए हम, तो यहाँ पर हमारे पास जैसे ही क्रिएट अकाउंट कर ले बंदा, तो क्या हुआ हमारे पास ऑप्शन साइन इन का आ जाए। तो मैं सिंपली इसको पीछे ले आता हूँ जी, वापस आ जाए इस स्क्रीन पे, और अगर साइन इन करे तो ऑब्वियसली ये यहीं पर ले आएगा, ठीक है। दोनों बटन्स पे एक ही काम हो रहा है, तो यहाँ से तो डेफिनेटली साइन इन ही करेगा। एनीवेज, जब ये यहाँ साइन इन करने के बाद यहाँ पर आया, ठीक है, ज़रा इसको एक बार चला के देख लें। कन्फ्यूजन आई होप अगर ना हो रही हो तो कोई इतना अच्छा, अच्छा मसला नहीं है <laughs> क्योंकि सिंपल ये देखो यार, सिंपली अभी तक हमने दो ही स्क्रीन के बीच में खेल रहे हैं। तीसरी स्क्रीन ये है, लेट से अगर मैं स्किप पे क्लिक करता हूँ तो जी इस वाली पर आ जाए, इस पर स्किप करता हूँ तो सीधा आ जाए हमारी वेलकम वाली स्क्रीन पे, दैट्स इट। सो ये हो गई हमारी सारी तरतीब। नाउ अगर इसको मैं अब प्ले करता हूँ तो ये आ गई हमारी स्क्रीन साइन इन, हम आ गए डायरेक्टली यहाँ पर, स्किप किया, स्किप किया और हम अपनी वेलकम स्क्रीन पर आ गए। नाउ um, अगर मैं यहाँ पर प्ले करता हूँ और कहता हूँ कि नहीं जी क्रिएट अकाउंट, सो वंस हमारा अकाउंट क्रिएट हो जाए हम वापस आ जाएंगे साइन इन पे, and then of course sign in करेंगे तो हम वापस अपनी इस जगह पर आ जाएंगे। तो ये सारी स्क्रीन्स आपस में लिंक हो चुकी हैं। नाउ मैंने ये जो स्क्रीन थी इसको मैंने छोड़ दिया था, ये थी स्प्लैश स्क्रीन, ठीक है। अब मैं कर रहा हूँ इसको होम, ठीक है, और इसको होम से हटा रहा हूँ, ठीक है। नाउ अब ये क्या है, अगर इसको होम पर मैं जाता हूँ, चाहिए, और जैसे ही मैं ड्रैग करता हूँ कि जी ये इस पर आ जाए डायरेक्टली, यहाँ गौर से देखिएगा कि हम किसी बटन पे क्लिक नहीं कर रहे हैं क्योंकि यहाँ कोई बटन है ही नहीं, हमने सेलेक्ट ही नहीं किया, हमने तो पूरी स्क्रीन को सेलेक्ट किया हुआ है। मैं चाह रहा हूँ कि ये हमारे पास ट्रिगर कुछ और आए। यहाँ पर देखें टैप के अलावा जो दूसरे ट्रिगर हैं हम वो चाह रहे हैं। पहले तो हम लेट्स से कनेक्ट कर देते हैं और इस पर मैं टैप नहीं कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ जी टाइम। टाइम मतलब कितनी देर, तकरीबन मैं चाह रहा हूँ, तकरीबन यहाँ पे देखें वन सेकेंड दिया हुआ मैक्स, आप चाहें तो यहाँ टाइप कर लें, मैं चाह रहा हूँ थ्री सेकेंड्स, तो तीन सेकेंड्स तक रुकेगा और उसके बाद हमारी ट्रांजिशन होगी। कहाँ जाएगा, यहाँ जाएगा। और एनिमेशन क्या होगी, मैं चाह रहा हूँ पुश लेफ्ट हो जाए, मतलब यूँ खिसके, ठीक है, दैट्स इट। अब ज़रा इसको प्ले करके देखें। सो ये थोड़ी देर रुकेगा, बल्कि दोबारा प्ले करके देखें। सो एक दो तीन और ये खुद आया, मैंने कोई टैप नहीं किया, कुछ नहीं किया। एंड देन फिर यहाँ से हमारी वही सारी ट्रांजिशन, आई मीन जो स्क्रीन्स हैं वो चल पड़ेंगी। आई होप बहुत सिंपल सा है, इतना मसले वाला नहीं है। एक चीज़ यहाँ पर मैं छोटी सी बता दूँ कि हमारे पास एक्शन में एक और चीज़ दी हुई है, ऑटो एनिमेट। ये बहुत मज़ेदार सी चीज़ है, ये अगली class में हम देखेंगे। सो आई होप आप लोगों को प्रोटोटाइप वगैरह अच्छे से समझ में आ गए होंगे, कोई मसला नहीं है यार। आ, ये जो डिज़ाइन किया हुआ है, ट्रस्ट मी कोई इतनी बड़ी मुश्किल चीज़ नहीं, चंद डब्बे ही हैं। आ, आप भी खुद से कुछ डिज़ाइन कर सकते हैं। इंशाल्लाह फ्यूचर में हम पूरी ऐप बना के देखेंगे कि एक पर्टिकुलर टॉपिक ले लेंगे और उसके ऊपर हम बहुत सारी चीज़ें करके देखेंगे, तो वो एक आपको स्टार्ट टू एंड पूरी एक ऐप डिज़ाइन करना किस तरह से होगा वो बताएंगे। अभी नहीं, थोड़ा सा रुक जाए, कुछ चीज़ें और बाकी हैं, थोड़ा सा एडवांस लेवल पे भी आ जाने दें। अभी ऑटो एनिमेट अगली class में आने वाला है, बहुत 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 काम की चीज़ है, ट्रस्ट मी मज़ा आएगा आप लोगों को। आई होप आप लोगों को ये class पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो। Thank you.